हाँ जी, चलो बात करें RTP की। और RTP जो नवंबर 2024 में आया था, आया है। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में एज सच कोई बात नहीं है। अगर आपके पास RTP हो तो आप एक बार चेक करोगे। सर आपके पास भी RTP रखी हुई है। अगर इस RTP की बात करूं तो पहला पोर्टफोलियो मैनेजमेंट का क्वेश्चन था, उसमें कुछ विशेष बात थी नहीं। Modern portfolio theory point number three one two three तो सिंपल था, क्वेश्चन का ही हिस्सा था जो ऑलरेडी हम कर चुके हैं। Point number four modern portfolio theory कौन लिखा है? मार्कोविट्स, इसमें कोई शक की बात नहीं थी। जो फंसे थे बच्चे वो फंसे थे पॉइंट नंबर फाइव में। हालांकि पॉइंट नंबर फाइव जो है वो एक जमाने से करवा रहा हूं मैं, जिसका नाम है कैपिटल मार्केट थियरी। तो कोई क्वेश्चन नहीं है, मैंने आपको जब पढ़ाया था तो भी मैंने आपसे पोर्टफोलियो मैनेजमेंट में ये बोला था इसका पर्टिकुलर कोई क्वेश्चन नहीं है, पर फिर भी मैं एग्जाम्पल लेकर करवाता था, चाहो तो अपनी कॉपी खोल लेना। ओके, और कैपिटल मार्केट थियरी या कैपिटल मार्केट लाइन से भी एक्सपेक्टेड रिटर्न निकाला जा सकता था, और उसका फॉर्मूला मैंने बताया था R F plus R M minus R F divided by standard deviation of market into deviation of portfolio. Fama net selectivity model mutual fund, उसमें भी ये बोला था, हाँ सर इतना भारी भारी शब्द मत बोलो, हमारा कॉन्फिडेंस खत्म हो जाए। एक हल्का सा आइडिया देता हूँ। उसमें मैंने कहा था यार हमें और MPT modern portfolio theory Markowitz भाई साहब, तो उसमें हमने क्या समझा था सर? उसमें हमने ये समझा था कि हमें एक स्टॉक में पैसा लगाना चाहिए कि बहुत सारे स्टॉक्स में, बहुत सारे स्टॉक्स में, जितने ज्यादा स्टॉक्स में पैसा लगाओगे उतना रिस्क कम हो जाएगा। तो फिर हम मैंने कहा था एक में लगाए कि दो में लगाए कि चार में लगाए कि दस में लगाए, तो फिर फाइनल हो गया कि यार मार्केट में लगा दो ना, निफ्टी में पैसा लगा दो, इंडेक्स फंड में पैसा लगा दो, मार्केट मार्केट में अगर पैसा लगाते हो, निफ्टी में पैसा लगाते हो, तो इससे डाइवर्सिफाइड तो कुछ हो ही नहीं सकता। याद है ऐसा कुछ बताया था? हाँ सर बताया था। फिर मैंने कहा कि यार अगर किसी बंदे का मन कर रहा कि नहीं यार सर मार्केट में, मैंने कहा आप शेयर्स को भूलिए, शेयर्स वगैरह सब भूल जाइए, आप सिर्फ मार्केट पे फोकस कीजिए, आप निफ्टी में पैसा लगाइए नहीं इंडेक्स फंड में पैसा लगाइए, बात खत्म। तो किसी बच्चे ने कहा था कि नहीं सर हमें आप बोल रहे हो कि शेयर्स को हाथ मत लगाना, ठीक है, हमें सिर्फ मार्केट में पैसा लगाना है, बिल्कुल, लेकिन सर हमारा मन कर रहा है मार्केट में तो बड़ी सारी रिस्क है, हम थोड़ा सा कम रिस्क लेना चाहते हैं। तो मैंने कहा फिर एक काम करना, थोड़ा सा पैसा मार्केट में लगा दो और थोड़ा सा रिस्क फ्री में लगा दो। रिस्क फ्री मतलब पोर्टफोलियो दो ही चीज को मिलाकर बनाए जाएंगे, मार्केट और रिस्क फ्री।
सबसे अच्छा मार्केट, मोस्ट डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो। पर अगर रिस्क कम लेना, मार्केट से कम रिस्क लेना है तो मार्केट और रिस्क फ्री, और मार्केट से ज्यादा रिस्क लेना है तो हमने कहा आरएफ से पैसा उठाएंगे और वो भी मार्केट में लगा देंगे, जितना खुद के पास है वो। अच्छा सर, अच्छा बेटे काश आप पढ़ पाते, आपको याद हो पाता तो दिक्कत नहीं होती, पर हम ऐसी लाइन बनाते थे, यहाँ होता था स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ मार्केट और यहाँ होता था रिटर्न। रिटर्न में ये एक आरएफ होता था और एक होता था आरएम, और जो लाइन स्टार्ट होती थी वो यहाँ से स्टार्ट होती थी। कहाँ गई लाइन? यहाँ से लाइन स्टार्ट होती थी और ये मार्केट का रिटर्न होता था। ओके सर, तो ना एक नंबर के लिए सर इतनी मेहनत करवा रहे हैं। हाँ भाई हाँ, यहाँ से स्टार्ट होती। मैंने कहा ये जो है यहाँ अगर आपका पोर्टफोलियो है तो इसको हम डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बोलते हैं। अगर हमको रिस्क कम लेना है तो हम आरएफ प्लस आरएम मार्केट दोनों में इन्वेस्ट करते हैं, मतलब यहाँ हम इन्वेस्टमेंट करते थे आरएफ पर, और अगर हमें रिटर्न ज़्यादा चाहिए, हम रिस्क लेने को तैयार है, तो फिर हम यहाँ बोरो करते थे। यहाँ बोरोइंग होता था, यहाँ लेंडिंग होता था आरएफ पर, और ये डाइवर्सिफाइड, ये मार्केट पोर्टफोलियो। क्वेश्चन में क्या बोला है? As per capital market line theory the portfolio जो लाई करता है कैपिटल मार्केट लाइन में, किस पर? मार्केट पोर्टफोलियो पे, उसे डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो बोला जाता है। सर अगर हम सिर्फ यहां पैसा लगाए तो रिस्क फ्री पोर्टफोलियो, अगर सर यहां पैसा लगा, यहां हम ये वाला चाहते तो हमें आरएफ पे बोरो करना पड़ेगा, उसको कहते हैं बोरोइंग पोर्टफोलियो। और सर अगर हमें रिटर्न रिस्क कम है ना, रिस्क कम लेना चाहते तो थोड़ा सा पैसा मार्केट में लगाते थे, थोड़ा सा रिस्क फ्री पे, इसे बोलते हैं लैंडिंग पोर्टफोलियो, और जो यहाँ है उसको बोलते हैं डाइवर्सिफाइड। ठीक है, कर लेना दोस्तों। सर ये आप अभी बता रहे भैया, पहले बता चुका हूँ, कॉपी खोलो और ढूंढो कहाँ मिलेगा सर। मॉडर्न पोर्टफोलियो थियरी में के जस्ट पहले मैंने एफिशिएंट मार्केट, एफिशिएंट, वो एफिशिएंट और इनएफिशिएंट वाला हम कर रहे थे ना, हाँ सर फिर से बोलो, एफिशिएंट पोर्टफोलियो, उसके जस्ट बाद देखोगे कैपिटल मार्केट लाइन पढ़ाया हूं, उसके बाद फिर हमने सीएपीएम सिस्टम डिटेल में वहां किया है, लिख कर किया है, क्वेश्चन बनाकर किया है एग्जाम्पल, तो वहां से। ओके, पांच मिनट तो ऐसे ही उड़ा दिया सर आप। ये जो क्वेश्चन नंबर वन है, इस क्वेश्चन को मैंने टेस्ट में दिया था। अच्छा सर, टेस्ट में दिया था, और टेस्ट ये सर एग्जाम में भी आया हुआ था कि हाँ जी एग्जाम में भी आया हुआ था, टेस्ट में भी दिया था। भाई साहब इस क्वेश्चन में बच्चों ने गलती कर, क्या गलती कर रखा, क्योंकि इस टाइप के बड़े सारे क्वेश्चन हैं, पर इसमें लास्ट में कुछ और मांगा है और बच्चों ने कुछ और ही कर दिया। एक बार देखिए क्या, हाँ सर देख लेते हैं।
Mister H is holding, hold कर रखा है इन्होंने हंड्रेड इक्विटी होल्ड किया है, मैंने ऑलरेडी शेयर्स खरीद के रखा है, मुझे कब फायदा होगा सर? जब प्राइस बढ़ेगा। लेकिन मुझे अगर मैंने होल्ड कर रखा है तो मुझे डर किस बात का है कि कहीं रेट कम ना हो जाए, इसको प्रोटेक्ट करना है तो कौन सा ऑप्शन खरीदना पड़ेगा? Put option. तो लिखा है मिस्टर एच ने होल्ड किया है hundred equity shares of V limited which is being quoted, और अभी कितने का है भाई प्राइस? इक्कीस सौ। इज इंटरेस्टेड, अब पढ़ो ना यार इसको, कुछ भी कैसे कर सकते हो। हैज करना चाहते हैं डाउनसाइड रिस्क, और डाउनसाइड को हैज करने के लिए अगर ऑप्शन की बात करोगे तो कौन सा ऑप्शन खरीदा जाता है? Put option. क्या हो गया, ठीक है। और कब हम बेचना चाहते हैं? दो महीने बाद, मतलब दो महीने से ज्यादा के लिए होल्ड नहीं करेंगे, टू मंथ के लिए हमें पुट ऑप्शन खरीदना। अब इन लोगों ने क्या किए दिया है, इन लोगों ने सर हमको एक तो कॉल ऑप्शन दिया है और प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है? साठ रुपए। कॉल ऑप्शन के प्रीमियम देना पड़ रहा है साठ रुपए, और पुट ऑप्शन के लिए प्रीमियम, पुट भी खरीदना है तो पुट के लिए प्रीमियम कितना देना पड़ रहा है सर? पुट के लिए प्रीमियम देना पड़ रहा है पचास, कॉल के लिए साठ, पुट के लिए। और दोनों में, दोनों ही ऑप्शन में एक्सरसाइज प्राइस कितना है? Twenty two. अब बच्चों ने इधर पढ़ा ही नहीं, उन्होंने कहा यार ये क्वेश्चन तो है यार बुक में है। उन्होंने कहा एक बार कॉल खरीद के करते हैं नेट पे ऑफ निकालते और एक बार पुट खरीद के नेट पे ऑफ निकालते। सर जी वो वाला क्वेश्चन नहीं है, रटने से का कोई फायदा नहीं, एक बार पढ़ो तो कि क्या लिखा है। पूछ रहा suggest the position mister H should take in option, बोले ऑप्शन में बताओ आप कौन सा पोजीशन लोगे, आप कॉल ऑप्शन लोगे कि पुट ऑप्शन। तो आंसर किया जाएगा पुट ऑप्शन लेंगे, कॉल कट पुट ऑप्शन लेंगे। स्ट्राइक प्राइस है twenty two hundred, twenty two hundred से कम जाएगा तो एक्सरसाइज। ठीक, इसी टाइप का हम अगर आईसीएआई मॉड्यूल से भी कर रहे हो तो पहला दूसरा क्वेश्चन ऐसे ही मिलेगा आपको। कॉल का भी नेट पे ऑफ निकाल लिया था, पुट का भी नेट जीरो नंबर मिलने वाला है, पुट ऑप्शन खरीदेंगे। अब कैलकुलेट हिज फाइनल पोजीशन बोल रहा है, फाइनल पोजीशन अगर दो महीने बाद exercise the actual market price ये हो जाता, ये हो जाता, सब फाइनल पोजीशन का मतलब, फाइनल पोजीशन का मतलब बच्चों को लगा कि नेट पे ऑफ निकालना है। जब बोल रहा है कि ऑलरेडी हमने शेयर होल्ड किया है और हमें बेचना है दो महीने बाद, तो बस आपको बताना है, बताओ पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा। पहले पुट की बात करें, yes sir put option exercise होगा, पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, तो बस वही उन्होंने किया सर, पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, होगा, यहाँ नहीं होगा, यहाँ नहीं। पुट कब एक्सरसाइज होगा, एक्सरसाइज प्राइस कितना है? ट्वेंटी टू हंड्रेड, तो सर ट्वेंटी टू हंड्रेड से नीचे जाएगा तो पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा।
अगर पुट ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, सोच के देखना, तो हम शेयर बेच देंगे, राइट टू सेल कितने में बेच देंगे, ट्वेंटी टू हंड्रेड ट्वेंटी, क्योंकि हमारे पास शेयर है। पुट का मतलब क्या होता है, राइट टू सेल। अगर आप दूसरे भी तरीके से करना चाहते हैं तो आंसर ये आएगा। दूसरे तरीके से मालूम है क्या बोल रहा हूँ, शेयर का अलग करो और पुट का पे ऑफ अलग निकालो तो भी आंसर सेम आएगा। पर अभी मैं इतना चक्कर में नहीं पड़ रहा हूँ, जैसे इंस्टीट्यूट किया वैसे करवा रहा हूँ। पुट का मतलब क्या होता है, बेचने का अधिकार। तो अगर सर कम प्राइस होगा तो हम बाईस सौ रुपए में बेच देंगे, ठीक, और अगर ज्यादा प्राइस मिल रहा है तो ज्यादा में बेच देंगे। तो ये पैसा आएगा, उसमें से प्रीमियम जाएगा, तो नेट हमारे पास इतना पैसा बचेगा, इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना तो टोटल पोजीशन आ जाए। आप इस क्वेश्चन में कुछ भी करके आते, कुछ भी मतलब आप करते तो सही, नेट पे ऑफ निकालते, उस पे नंबर नहीं मिलेगा। तो प्लीज इस क्वेश्चन को विशेष रूप से ध्यान से दें। और एक क्वेश्चन है RTP जो आपको देखना जरूरी है। RTP में नवंबर, RTP में मैं बता दूं कि क्वेश्चन नंबर कौन सा, तो क्वेश्चन नंबर वन और टू लिख रखा था। तो पहला वाला जो RTP में क्वेश्चन नंबर कौन सा मिलेगा वो मैं बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर कौन सा था जो कि जो किया था वो अगर RTP में चेक करोगे तो क्वेश्चन नंबर थ्री मिलेगा। और एक क्वेश्चन है जो मुझे आपको डिस्कस करना, एपीवी एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू का क्वेश्चन आ गया भाई साहब, ओके। और RTP में देखने जाओगे तो आपको सबसे लास्ट क्वेश्चन मिलेगा, और लास्ट क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन नंबर कौन सा मिलेगा, थर्टीन मिलेगा। RTP आपके पास होगी, मुझे पूरी उम्मीद है, और सर नहीं होगी तो, तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, प्रिंट ले लेना। एटलीस्ट पैसे खर्च नहीं करना चाहते तो आपके पास पीडीएफ तो होगा। ये क्वेश्चन जो है ये है एपीवी का, adjusted present. Sir AP APV होता क्या है, और सर ये हमने कहाँ पढ़ा पढ़ाया हूँ भाई, क्वेश्चन भी करवाया हूँ कैपिटल। तो आप ये नहीं बोल सकते कि एपीवी का मैंने क्वेश्चन नहीं करवाया हूँ। साथ में बिजनेस वैल्यूएशन में थियरी भी है, वो भी डिस्कस, और सीए इंटर का भी है, और क्वेश्चन बहुत विशेष नहीं है। एपीवी होता क्या है? एपीवी में हम कहते हैं कि हम सबसे पहले एनपीवी निकालेंगे, ये मान के कि हम, हम जो प्रोजेक्ट में पैसा लगा रहे हैं वो हमारे पास का लगा रहा है, इक्विटी का, डेट है ही नहीं पिक्चर, हमेशा ही मानेंगे कि डेट नहीं है, उस हिसाब से हम एनपीवी निकालेंगे। और एनपीवी कैसे आता है, जो present value of cash inflow है माइनस क्या कर देंगे, present value of cash outflow. क्या मान के कि जो हमारी फर्म है वो कौन सी फर्म है, सिर्फ इक्विटी है, हमारी फर्म में सिर्फ इक्विटी।
सर ये कहाँ से डिराइव होके आया है, ये कौन सा एमएम, और एमएम कहता था वैल्यू ऑफ फर्म अगर आपको लीवर्ड का निकालना है तो value of firm unlevered plus debt into tax, अगर परपेचुअल है तो टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट बोलूं क्या, हाँ, plus tax saving on interest. Sir please C enter की बात मत करो, हाथ जोड़ के विनती है एग्जाम पास में। इनका ये कहना, यहीं की बात करो, हाँ यहीं की बात कर लेता हूँ क्योंकि रिसर्च का टाइम नहीं है। इनका ये कहना है कि मान लो कि हमने पैसा इक्विटी से उठाया है और उसको प्रोजेक्ट में लगाया, तो हम सब कुछ भूल जाते हैं, डेट को पूरी तरह से भूल जाते हैं और देखते हैं एनपीवी कितना आएगा। इसको बोलते हैं बेस एनपीवी, बेस एनपीवी निकल गए। ओके सर, अब बोले भाई पर डेट तो है, तो डेट रहने से फायदा क्या है? बोले टैक्स सेविंग होता है इंटरेस्ट पे, बस उतना ही फायदा और कोई फायदा नहीं। तो उसका नाम दिया उन्होंने एपीवी। बोले एपीवी कैसे आएगा? तो बोले जो आप बेस एनपीवी ले लेना, मतलब value of firm unlevered plus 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 tax saving on interest कर देना, that's it, और कुछ करने की जरूरत नहीं। पहले हमने कि, सर ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्यों का जवाब अभी देने का सेंस नहीं, अभी जैसा वैसा कर। पहली बात, आपने बेस एनपीवी निकाला क्या मान के कि इक्विटी फर्म है, और फिर डेट को भी कंसिडर किया और उस पर टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट लिया। ओके, एक बार देखिए क्या, ओके सर क्वेश्चन पढ़ते हैं। The management of multinational company TL Limited is engaged in construction of infrastructure project and a proposal is to construct a toll road. कहाँ पैसा लगाना चाहते हो? नेपाल में टोल रोड। कुछ इंफॉर्मेशन है? इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है इक्विपमेंट परचेज करने का डॉलर कॉस्ट कितना लग रहा है? सर डॉलर 250 लाख का खर्चा आ रहा है, हम यूएस के हो सकते हैं। और लाइफ कितनी है? 10 साल। और डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा है? एसएलएम। ठीक। EBITDA sir earning before interest भी माइनस नहीं हुआ, टैक्स भी माइनस नहीं हुआ, एमोर्टाइजेशन डेप्रिसिएशन वगैरह कुछ माइनस। और बोले हम टोल से कलेक्ट करेंगे dollar thirty three lakhs per annum for twenty years. ये एक समस्या है, सुनना ध्यान से कि यार ये 33 लाख कितने साल तक आएगा? 20 इयर्स तक, जबकि जो डेप्रिसिएशन लगाना वो तो 10 साल तक। समझ रहे हो ना?
अब यार सीएफएटी निकालना थोड़ा सा दिक्कत है, इसलिए दिक्कत है क्योंकि अगर मैं कहता हूँ हर साल का एक जैसा तो ऐसा हो नहीं रहा है। पैसा कितना आएगा, थर्टी थ्री लैक्स, पर डेप्रिसिएशन तो मुझे दस साल तक ही लगाना है, ये एक समस्या। इसका करेंगे कुछ ना कुछ, इसका अलग ट्रीटमेंट कर लेंगे और डेप्रिसिएशन का अलग से टैक्स सेविंग और डेप्रिसिएशन कर लेंगे, ठीक है, इतना तो आता है आपको। मतलब to encourage investment Nepalese government is offering a fifteen year term loan ले रहा है, फिफ्टीन देख लो अब टर्म लोन कितने साल का है, पंद्रह साल का। कितने का लोन ले रहे हो, एक सौ पचास लाख का, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, सिक्स परसेंट। तो सर एक सौ पचास लाख का सिक्स परसेंट ये हो गया नौ लाख। नौ लाख क्या चीज है, इंटरेस्ट, और जो कि हमको फिफ्टीन ईयर्स में रीपेमेंट करना एक ही बार में, मतलब हर साल नौ लाख रुपया तो इंटरेस्ट का मेरा जाएगा जाएगा। सर आपने तो बोला था ना डेट भूल जाना, अभी भूलेंगे ना यार, पढ़ने तो दो एक बार। Require rate of return for the equity, साफ साफ लिखा है कि यार हम जो डिस्काउंटिंग करेंगे वो केई से करेंगे, केई से, केई से होना चाहिए। अगर मान लो ऑल इक्विटी फाइनेंस है तो बारह परसेंट से आपको डिस्काउंट, और post tax cost of debt दिया साढ़े छह परसेंट। सर ये क्यों दिया है, अगर डब्ल्यू ए सी सी से डिस्काउंटिंग करते तो, हालाँकि ऐसा कुछ नहीं, ये हमारे ये घुमाने के लिए दिया है। हाँ अगर वो सिर्फ बोलता है एनपीवी निकालो तो बात फिर इसको शायद मैं कंसीडर कर लेता कहीं और। अभी और टैक्स का रेट कितना, थर्टी परसेंट, और सारा के सारा कुछ कन्वर्जन की बात नहीं है, सारा के सारा काम हमको किस में करना है, डॉलर्स में। You are required to advise the management of TL Limited on the viability of project by using, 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 साफ साफ बोला adjusted NPV method, ignore inflation और कुछ प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दे रखा और तीन डेसिमल पॉइंट्स तक हमको काम करना। कोई दिक्कत है क्या? इसका सीएफएटी निकाले क्या? सीएफएटी की जरूरत नहीं है, मैं आपसे अब एक बात बोल रहा हूँ। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम बस इतना है कि ये जो पैसा आने वाला बीस साल और डेप्रिसिएशन दस लाख, डेप्रिसिएशन दस साल, तो उसकी वजह से ना सीएफएटी में थोड़ी सी दिक्कत आएगी। दस साल का कुछ और निकलेगा, दस साल का कुछ और निकलेगा। तो मेरे पास एक तरीका है, समझ, समझ। मैं सबसे पहले बोलूँ डेप्रिसिएशन को अलग से लें, हम कहेंगे तैंतीस लाख पे ही हम टैक्स दे रहे हैं, हम डेप्रिसिएशन को कंसीडर नहीं कर रहे। तो टोटल मिलाकर मैं कोशिश कर रहा हूँ कैश फ्लो निकालने की, cash inflow thirty three lakhs minus tax का रेट कितना है भाई, थर्टी परसेंट। कहाँ है कैलकुलेट, Thirty three minus thirty percent, thirty का thirty percent, nine point nine minus कर सर इसमें से डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे, डेप्रिसिएशन को अलग ले रहा हूँ तो thirty three minus nine point nine, मैंने कहा यार twenty three point one zero आएगा, ये तो कितने साल तक आएगा, बीस साल तक, एग्री। इसके अलावा डेप्रिसिएशन पे टैक्स सेविंग होगा सर, डेप्रिसिएशन कितना है, अगर डेप्रिसिएशन की बात करो दो सौ पचास डिवाइडेड बाय दस, पच्चीस लाख, और पच्चीस लाख का तीस परसेंट हो जाएगा टैक्स सेविंग, पच्चीस का तीस तो सेवन पॉइंट फाइव। ये कितने साल तक होगा, दस साल। तो अब मैं बेस एनपीवी निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, ध्यान से देखना। इस sir twenty three point one zero discounting किससे करना है, बारह परसेंट। तो बारह परसेंट का बीस साल का फैक्टर दिया होगा, बारह परसेंट के हिसाब से बीस साल का factor seven point four six nine, one point six nine plus और सेवन पॉइंट फाइव, बारह परसेंट के हिसाब से टेन ईयर्स का फैक्टर ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से, सर ट्वेल्व परसेंट के हिसाब से five point six five zero, five point six five zero, इसमें से माइनस कितना कर देंगे दो सौ पचास, तो ये क्या आ गया base NP twenty three point one zero into seven point four six nine plus seven point five into five point five zero M plus M R plus, ये नेगेटिव आ गया और ये आ गया minus thirty five nine one, तीन डिजिट बोला है क्या, lakhs, thirty five point zero nine one lakhs. इसको क्या बोला जाता है, इसको बेस, वही किया होगा, आप आंसर दें थर्टी फाइव पॉइंट। अब यार अब ये तो निकल गया कि हम इक्विटी, अब मैंने कहा कि यार आपके पास तो डेट है, कितने का, एक सौ पचास का छह परसेंट, नौ लाख का इंटरेस्ट और नौ लाख का थर्टी परसेंट टैक्स सेविंग, हर साल टैक्स सेविंग और इंटरेस्ट लेना है हमको, तो सर नौ का थर्टी परसेंट, तो सर टू पॉइंट सेवन जीरो का टैक्स सेविंग्स हो रहा है, परसेंटेज देख लो कितना। सर डिस्काउंटिंग किससे करेंगे, अब सवाल है कि डिस्काउंटिंग डिस्काउंटिंग, ये जो डिस्काउंटिंग होगा ये केडी से होगा, बिफोर टैक्स की मैं बात करूँ। अब मुझे बताओ यहाँ सर रेट कितना दिख रहा है, रेट दिख रहा है, ये है कॉस्ट ऑफ टैक्स, ये जो दिया है इससे हम डिस्काउंटिंग करेंगे, पर ये तो पोस्ट टैक्स है, तो 5.6 डिवाइडेड बाय 0.7, डिस्काउंटिंग किससे करेंगे, 8% से। सर क्यों, काश आपको मैं पढ़ा पाता। हाँ सर पढ़ाओ क्या बेटे, एक्चुअल में ना वो एमएम आपको बताने से रहा, पर फिर भी थोड़ा सा याद आएगा कि सिर्फ डिस्काउंटिंग 8% से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मैं प्रेजेंट वैल्यू निकाल रहा हूँ। टैक्स सेविंग ऑन डेट, तो हम डेट इंटू टैक्स करते थे और ये मान के चलते थे कि ये परपेचुअल है। याद है यार वैल्यू, अब प्लीज़ यार अब इंटर में देख लेना, मैं कुछ नहीं कर सकता। हम वैल्यू ऑफ फर्म लीवर्ड निकालते थे तो वैल्यू ऑफ फर्म क्या लेते थे, unlevered plus debt into tax. और डेट कैसे आता था तो किसी को याद है हम क्या करते थे, आई सर इंटरेस्ट पे टैक्स सेविंग होगा तो इंटरेस्ट में टैक्स से मल्टीप्लाई कर देते थे, और डिस्काउंटिंग आई से करते थे परपेचुअल। इतना टाइम नहीं है बताने भाई साहब, टाइम भी नहीं आपके पास, लास्ट टाइम चल रहा है एग्जाम पास में, तो मुझे किससे डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा, 8% से बिफोर टैक्स। वो कैसे निकाला, 5.6 था, ये आफ्टर टैक्स था, तो डिवाइडेड बाय मैंने 70% कर दिया, तो बिफोर टैक्स आ गया 8%। टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट मुझे केडी डेट के रेट से वो करना पड़ेगा, तो ये दिया हुआ है 8.5, 15 साल तक 8.559, तो अगर मैं कहूँ 2.7 इंटू 8.559, तो टैक्स सेविंग ऑन इंटरेस्ट आ गया, इसमें ऐड हो जाएगा 23.1093 माइनस 35.091, तो 11.982 नेगेटिव है, तो हमें प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए। This is APV, PV negative है तो हमें प्रोजेक्ट, कुछ चीज़ें यहाँ आपको याद ही करनी पड़ेगी, या तो फिर एक काम करो मेरे एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू का आ, या फिर एमएम इसमें इन्वॉल्व हो गया पूरी तरह से, तो मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। वो लास्ट वाली चीज़ टैक्स वाली, बाकी ठीक। तो दो तीनों क्वेश्चन आपको देखना और एक एमसीक्यूज करवाया मैंने, एक पॉइंट में दिक्कत थी कैपिटल मार्केट थियरी, एक हम हमने क्या किया सर, इसके अलावा डेरिवेटिव था इसमें, और ये था एपीवी, ये वाला क्वेश्चन देख के थैंक यू। अगला चलते हैं MTP I पे।